प्यारे बच्चों, मैं Rajender Gandhi अपने YouTube channel में आपका स्वागत करता हूं। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाल रंग का सब्सक्राइब का बटन अवश्य दबा दें। आज के वीडियो में हम आपके पाठ्य पुस्तक के ग्यारहवें पाठ के अभ्यास पर चर्चा करने वाले हैं, जिसका नाम है समवायो हि दुर्जयः, अर्थात संगठन अजेय होता है। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, प्रश्नानाम उत्तराणि एक पदेन लिखत। प्रश्नों के उत्तर एक पद में लिखने हैं। पहला प्रश्न है, वृक्षे का प्रतिवसति स्म, वृक्ष पर कौन रहती थी? उत्तर है चटका, अर्थात चिड़िया या गौरैया। का के स्थान पर आ जाएगा चटका। अगला है, वृक्षस्य अधः कै आगतः, वृक्ष के नीचे कौन आया? उत्तर है गजः, अर्थात हाथी। कह के स्थान पर गजः। अगला है, गजः केन शाखाम अत्रोट्यत, हाथी ने किसके द्वारा शाखा को तोड़ा? उत्तर है शुंडेन, सूंड से। केन के स्थान पर शुंडेन। अगला है, काष्ठकूटः चटकाम कस्याः समीपम अनयत, कठफोड़वा चिड़िया को किसके पास ले गया? उत्तर है मक्षिकायाः, मक्खी के पास। कस्याः के स्थान पर मक्षिकाया। अंत में है, मक्षिकाया मित्र मित्रम क्या आसीत, मक्खी का मित्र कौन था? उत्तर है मंडूकः, अर्थात मेंढक। कह के स्थान पर मंडूकः। दूसरा प्रश्न है, रेखांकितानि पदानि आधृत्य प्रश्न निर्माणं कुरुत। रेखांकित पदों को लेकर प्रश्न निर्माण करना है। सबसे पहले है, कालेन चटकायाः संततिः जाता, समय बीतने पर चिड़िया की संतानें हुई। इसका प्रश्न बनेगा, कालेन कस्याः संतति जाता, समय बीतने पर किसकी संतानें हुई? चटकाया के स्थान पर आ जाएगा कस्याः। अगला है, चटकायाः नीड़म भुवि अपतत, चिड़िया का घोंसला जमीन पर गिर गया। प्रश्न बनेगा, चटकाया किम भुवि अपतत, चिड़िया का क्या जमीन पर गिर गया? नीड़म के स्थान पर किम, और अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह अवश्य लगाना है। अगला है, गजस्य वधेनैव मम दुखम दुखम अपसरेत, हाथी के वध से ही मेरा दुख दूर होगा। प्रश्न बनेगा, कस्य वधेनैव मम दुखम अपसरेत, किसके वध से मेरा दुख दूर होगा? गजस्य के स्थान पर कस्य। अंत में है, काष्ठकूटः चंचुवा गजस्य नयने स्फोटिष्यति, कठफोड़वा चोंच के द्वारा हाथी की आंखें फोड़ेगा। प्रश्न बनेगा, काष्ठकूटः कया गजस्य नयने स्फोटयिष्यति, कठफोड़वा किसके द्वारा हाथी की आंखें फोड़ेगा? चंचुआ के स्थान पर आ जाएगा कया।
तीसरा प्रश्न है, मंजूषातः क्रियापदानि चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। इस पेटिका से क्रियापद लेकर रिक्त स्थान भरने हैं। सबसे पहले है, काष्ठकूटः चंचवा गजस्य नयने स्फोटयिष्यति। कठफोड़वा चोंच के द्वारा हाथी की आंखें फोड़ेगा। तो यहाँ हम भरेंगे स्फोटयिष्यति, फोड़ेगा। अगला है, मार्गे स्थित अहमपि शब्दम करिष्यामि। रास्ते में बैठा हुआ मैं भी आवाज़ करूँगा। तो यहाँ हम भरेंगे करिष्यामि, करूँगा। अगला है, तृषार्तः गजः जलाशयं गमिष्यति। प्यास से व्याकुल हाथी तालाब की ओर जाएगा। तो यहाँ भरा जाएगा गमिष्यति, जाएगा। अगला है, गजः गर्ते पतिष्यति। हाथी गड्ढे में गिर जाएगा। तो यहाँ हम भरेंगे पतिष्यति, गिर जाएगा। अगला है, काष्ठकूटः ताम मक्षिकाया समीपम अनयत। कठफोड़वा उसे मक्खी के पास ले गया। तो यहाँ भरा जाएगा अनयत, ले गया। अंत में है, गजः शुंडेन वृक्ष शाखा त्रोटयति। हाथी सूंड से वृक्ष की शाखा को तोड़ता है। तो यहाँ हम भरेंगे त्रोटयति, अर्थात तोड़ता है। चौथा प्रश्न है, प्रश्नानाम उत्तराणि एक वाक्येन लिखत। प्रश्नों के उत्तर एक वाक्य में लिखने हैं। पहला प्रश्न है, चटकायाः विलापं श्रुत्वा काष्ठकूटः ताम किम् अपृच्छत्। चिड़िया का विलाप सुनकर कठफोड़वे ने उससे क्या पूछा? उत्तर है, चटकायाः विलापं श्रुत्वा काष्ठकूटः ताम अपृच्छत्। चिड़िया का विलाप सुनकर कठफोड़वे ने उससे पूछा, भद्रे किमर्थं विलपसि? हे प्यारी चिड़िया, तुम किस लिए रो रही हो? अगला प्रश्न है, चटकायाः काष्ठकूटस्य च वार्तां श्रुत्वा मक्षिका किम् अवदत्? चिड़िया और कठफोड़वे की बातें सुनकर मक्खी ने क्या कहा? उत्तर है, चटकायाः काष्ठकूटस्य च वार्तां श्रुत्वा मक्षिका अवदत्। चिड़िया और कठफोड़वे की बातें सुनकर मक्खी बोली, ममापि मित्रं मंडूकः मेघनादः अस्ति। मेरा भी मित्र मेंढक मेघनाद है। शीघ्रं तमुपेत्य यथोचितं करिष्यामः। जल्दी ही उसके पास जाकर जैसा उचित होगा करेंगे। अगला प्रश्न है, मेघनादः मक्षिकां किम् अवदत्? मेघनाद ने मक्खी को क्या कहा? हम्म। उत्तर है, मेघनादः मक्षिकाम् अवदत् यथा अहं कथयामि तथा कुरुतम। मेघनाद ने मक्खी से कहा, जैसा मैं कहता हूँ वैसा करो।
अंतिम प्रश्न है, चटका काष्ठकूटम किम अवदत्? चिड़िया ने कठफोड़वे से क्या कहा? उत्तर है, चटका काष्ठकूटम अवदत्, चिड़िया ने कठफोड़वे से कहा, दुष्टेन एकेन गजेन मम संतति नाशिता, एक दुष्ट हाथी के द्वारा मेरी संतान का नाश कर दिया गया है। तस्य वधेनैव मम दुखम अपसरेत, उसके वध से ही मेरा दुख दूर होगा। पांचवा प्रश्न है, उदाहरणम अनुसृत्य रिक्त स्थानानि पूरयत। उदाहरण के अनुसार रिक्त स्थान भरने हैं। पहली लाइन है, पठिष्यति पठिष्यतः पठिष्यन्ति। ये पठ धातु का लिट लकार का प्रथम पुरुष है। इसी प्रकार पत धातु का लिट लकार प्रथम पुरुष होगा पतिष्यति पतिष्यतः पतिष्यन्ति। और मर धातु का लिट लकार प्रथम पुरुष होगा मरिष्यति मरिष्यतः मरिष्यन्ति। अगली लाइन है, गमिष्यसि गमिष्यतः गमिष्यत। ये गम धातु लिट लकार का मध्यम पुरुष है। इसी प्रकार धाव धातु का लिट लकार मध्यम पुरुष होगा धाविष्यसि धाविष्यतः धाविष्यत। क्रीड धातु का लिट लकार मध्यम पुरुष होगा क्रीडिष्यसि क्रीडिष्यतः क्रीडिष्यत। तीसरी लाइन है, लेखिष्यामि लेखिष्यावः लेखिष्यामः। ये लिख धातु का लिट लकार उत्तम पुरुष है। इसी प्रकार हस धातु लिट लकार उत्तम पुरुष होगा हसिष्यामि हसिष्यावः हसिष्यामः। और ये दृश्य धातु का लिट लकार उत्तम पुरुष होगा द्रक्ष्यामि द्रक्ष्यावः द्रक्ष्यामः। छठा प्रश्न है, उदाहरण अनुसारं स्म शब्द योजित्वा भूतकालिक क्रियां रचयत। उदाहरण के अनुसार स्म लगाकर भूतकालिक क्रिया बनानी है। सबसे पहले है अवसत, इसका क्या मतलब है? रहता था। इसके सामने है वस्ती स्म, इसका मतलब भी यही है, रहता था। वस्ती लट लकार वर्तमान काल की क्रिया है, लेकिन स्म लगने के बाद ये भी भूतकाल की क्रिया बन गई, जैसे अवसत है। इसी प्रकार अपठत का हो जाएगा पठति स्म, अत्रोटयत त्रोटयति स्म, अपतत पतति स्म, अपृच्छत पृच्छति स्म, अवदत वदति स्म, अनयत नयति स्म। सातवां प्रश्न है, कोष्ठकात उचितम पदम चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। कोष्ठक से उचित शब्द लेकर रिक्त स्थान भरने हैं। सबसे पहला है, एका बालिका मधुरम गायती, एक बालिका मधुर गाती है। बालिका स्त्रीलिंग शब्द है, इसलिए इन तीनों में से स्त्रीलिंग शब्द लिया जाएगा एका।
अगला है चत्वारः कृषका कृषि कर्माणि कुर्वन्ति। चार किसान खेती का कार्य करते हैं। कृषका पुल्लिंग शब्द है, तो इन तीनों में से पुल्लिंग शब्द है चत्वारः, इसलिए हम लेंगे चत्वारः। अगला है तानी पत्राणि सुंदराणि सन्ति। वे पत्ते सुंदर हैं। पत्राणि नपुंसकलिंग बहुवचन शब्द है। इन तीनों में से नपुंसकलिंग बहुवचन शब्द कौन सा है? तानी, तो हम लेंगे तानी। अगला है धेनवः दुग्धम ददति। गौएं दूध देती हैं। धेनवः अर्थात गौएं बहुवचन शब्द है, तो इसके साथ लिया जाएगा ददती। बहुवचन शब्द है ददती। दा धातु के रूप इस प्रकार होते हैं, ददाति, दत्तः, ददती, तो यहाँ लिया जाएगा ददती। अंत में है वयम संस्कृतम अपठाम। हमने संस्कृत पढ़ी। वयम उत्तम पुरुष बहुवचन शब्द है और इन तीनों में से उत्तम पुरुष बहुवचन शब्द है अपठाम, तो यहाँ लेंगे अपठाम। वयम संस्कृतम अपठाम, हमने संस्कृत पढ़ी। प्यारे बच्चों, आज का अभ्यास कार्य यहीं समाप्त होता है। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य कर लें। धन्यवाद। आप सबका कल्याण हो।